देवरानी की सौतन राधा एक सीधी साधी लड़की है उसकी सास विमलादू से बहुत प्यार करती है लेकिन उसकी जिठानी लता को राधा बिलकुल पसंद नहीं राधा अपने ससुराल में बहुत खुश थी लेकिन उसकी ये खुशी ज्यादा दिनों तक नहीं टीकी क्योंकि राधा का पती मिहिर उसकी सौतन लियाया ये कौन है जी? आप किसको घर पर लिया है? ये इस घर की नई बहु और मेरी पत्नी सुना ली है क्या? आपने दूसरे शादी कर ली? आपको शर्म नहीं आई? आपने एक बार भी मेरी बारे में नहीं सुचा? ये क्या बोल रहा है बिटा? तेरी पहली पत्नी के होते हुए तो दूसरी शादी कैसे कर सकता है? कौन है ये चुड़ा? निकाल इसे यहां से! मा, राधा, आप दोनों एक बात समझ लो मैंने सुनाली से शादी अपनी मर्जी से की है वो यहीं रहेगी और राधा, तुम्हें यहां रहना है तो रहो नहीं तो निकल जाओ यहां से पर सुनाली अब यहीं रहेगी राधा को मिहिर की बात सुनकर बहुत दुख हुआ वो रोते हुए अपने कमरे में चली गई तभी मिहिर सुनाली को उसी कमरे मिलाता है और राधा सी कहता है राधा, तुम गैस्ट रूम में शिफ्ट हो जाओ आज से सुनाली मेरे साथ इसी रूम में रहेगी यह क्यों इस रूम में रहेगी यह मेरा कमरा है आप इसे लेकर गेस्ट रूम में चले जाओ ओडर्लिंग इस गवार को तुमने सेर पर चड़ा रखा है छोड़ो ना हम दोनों गेस्ट रूम में ही चले जाते हैं वैसे भी इस रूम का इंचिरियर डिजाइन मुझे खास पसंद नहीं आया मिहिर उसे लेकर चला जाता है और राधा कमरे में बैच कर बहुत रोती है तबी वहाँ पर विमला और लता आ जाती है विमला राधा को समझाती है लेकिन लता अपनी देवरानी की जखमों पर नमक छिड़कते हुए कहती है राधा जरूर तुम में ही कोई कमी होगी जो तुम्हारा पती तुम्हारे हाथ से निकल गया और तुम्हारी साथन ले आया मेरे पती तो बिल्कुल वैसे नहीं है वो किसी दूसरी औरत को आँख उटा कर देखते तक नहीं है हाँ, मेरी ही कमी है कि मैंने उन्हें भगवान की तरह पूजा उनकी हर छोटी से छोटी बात का खयाल रखा मुझे नहीं बता था कि वो मेरे साथ ऐसा करेंगे लता बहु, ये कोई समय है ऐसी बाते करने का जाओ, राधा के लिए कुछ खाने को लियाओ अगले सुबह सब बैटकर नाश्टा कर रहे थे तब ही सुनाली और मिहर भी वहाँ आ गए सुनाली कहती है डालिंग, क्या यहां रोज इतना ही आईली ब्रेक्फिस्स बनता है मुझे इतना आईली खाने की आदत नहीं सुबह कुछ healthy food खाना चाहिए आज तुम यह खालो डालिंग, कल से तुम जो कहोगी इस घर में वही बनेगा Okay जालिंग, मैं आज तुमें अपनी हाथों से खाना कहलाऊंगी सुनाली मिहर को अपने हाथों से खाना कहलाती है यह देखकर राधा को बहुत दुख होता है उसके बाद मिहर अपने ऑफिस चला जाता है तब लता सुनाली से कहती है सुनाली, कैसा लगा तुमें अपना सिसुराल अच्छा है, लेकिन यहाँ कोई भी मुझे पसंद नहीं करता पसंदो मुझे भी कोई नहीं करता सब उस राधा के आगे पीछे ही गुमते है चलो छोड़ो इन बातों को आहो, मैं तुमें घर दिखाती हूँ लता सुनाली से बहुत बाते करती है जब मिहर घर पर नहीं होता तो दोनों आपस में घंटो बाते करती लता और सुनाली की नजदी क्या देख कर विमला सोचती है ये लता बहु हमेशा सुनाली से गुड़ पर चीटी की तरह क्यों चिप की रहती है राधा से तो कभी इसने ढंक से बाब भी नहीं की राधा भी तो इसकी देवरानी है और ये देवरानी से बोलती तक नहीं लेकिन देवरानी की सातन से चिप की रहती है विमला ये सब सोची रही होती है कि तभी वहां राधा आकर पूछती है मा जी आज राध की खाने में क्या बनाऊ अरे राधा मुझ से क्या पूछ रही है तो आप हमारे लिए कुछ बद बनाना। ये बोलकर महिर वहाँ से चला जाता है। राधा रोते हुए अपनी सास से कहती है। देखा माजी आपने, आप ये मुझसे बात करना भी पसंद नहीं करते। ये मेरे साथ ऐसा बढ़ता हो करते हैं जैसे मैं इसकुर में रहती ही नहीं हूँ। अरे ना, ना बिटा, रो मत तु। उस सोनाली का जादू इसके सर से उतरेगा ना, तो ये फिर से तुमारे पास ही आएगा। शाम को महिर सोनाली को आवाज देता है। सोनाली, सोनाली जल्दी बाहर आओ, इतनी देर करोगी तो मुवी शुरू भी हो जाएगी। अहो जालिंग, तुम तो तयार भी नहीं होने दिती। दीखो, कैसी लग रही हूँ मैं। हमेशा की तरह बहुत खुपसूरत। अब चलो जल्दी करो, बहुत देर हो रही है। मिहर सोनाली की साथ चला जाता है, यह सब देख कर राधा बहुत रूती है। इसी तरह एक दिन सभी बैठ कर खाना खा रहे होते हैं कि तभी मिहिर सोनाली से कहता है। सुना ली, कल मैं आफिस नहीं जाओंगा, कल हम शॉपिंग पर जाएंगे ठीक है डार्लिंग बेटा, राधा को भी शॉपिंग पर ले जा, उसके सारे कपड़े पुराने हो गया है और वो दिन बरगर के कामों में लगी रहती है, कहीं बाहर ही नहीं जाती बाहर जाएगी तो उसका मन भी बहल जाएगा क्या के रही हो मा, मैं राधा को लेकर बाहर जाओंगा कभी नहीं, सॉरी मा लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है मैं आपको रुपया दे दूँगा, आप चली जाना उससे लेकर बेटा, तु तो राधा को बिलकुल भूल गया है मगर ये याद रख, वो आज भी तेरी पत्नी है और इसी घर में रहती है हाँ तो वो क्यों रहा रही है इस घर में, चली क्यों नहीं जाती राधा, अगर तुम चाहो तो मैं तुमें तलाग दे सकता हूँ तुम ठीक से सोच लो और अपना फैसला मुझे बता देना बदले में जो चाहो वो मैं तुमें दे सकता हूँ मिहर की बात सुनकर राधा के उपर मानो बिजली सी गिर गई इसी तरह कुछ दिन बीट गए राधा अब बहुत दुखी और चुप-चुप रहने लगी एक रात विमला किचन की तरफ पानी लेने जा रही थी लेकिन किचन में से बातों के आवाज सुनकर वो बाहर ही रुख गई और सूचने लगी अरे ये इतनी रात को कौन बाते कर रहा है ये तो लता और सुनाली की आवाज लग रही है ये दोनों इतनी रात को क्या बात कर रही है ध्यान से सुनती हूँ तब पता चले का वो दोनों की बात ध्यान से सुनती है सुनाली लता से कह रही थी देख मिम सब तेरे देवर को मैंने तेरे कहने सिप पटाया था, मैंने तेरा काम गर दिया, अब तु मुझे बाकी की रुपय दे दे नहीं, तो तेरे घर वालों को तेरे सारी सिच्चाय बता दूँगी विमला दोनों की बात सुनकर समझ जाती है कि डाल में कुछ काला है, वो सोनाली की जन्म कुणले निकालने में लग जाती है, तब उसे सोनाली की सच्चाई पता चलती है, एक दिन विमला सारे घर वालों को बुलाती है और कहती है मेहर, तुमने सोनाली से शादी कर ली है, ये बात हमारे रिष्टेदारों को भी तो पता चलनी चाहिए ना मैं तुम दोनों की शादी की खुशे में एक छोटा सा प्रोग्राम करना चाहती हूँ, जिसमें मैं सारे रिष्टेदारों को बुलाऊंगी सुनाली तुम भी अपने रिष्टेदारों का नाम और पता बता दो मैं खुद उन्हें निमंत्रन भेजूंगी ये सुनकर सुनाली घबरा जाती है तबी मिहिर कहता है मा सुनाली का कोई रिष्टेदार या नहीं रहता वो सब अमेरिका में रहता है सुनाली खुद अमेरिका से आई है इसलिए आप बस हमारे रिष्टेदारों को ही इन्वाइटर दीजिए मिहिर तुम बहुत भोले हो तबी तो इस 420 सुनाली ने तुम्हें आसान इसे बेवकुफ बना दिया ये कोई अमरिका अमरिका से नहीं आई ये जेल से आई है और इसके घरवाले भी एक नमबर के चोर है ये और इसके घरवाले लोगों को बेवकुफ बना कर घर लूट कर ले जाते हैं और इसको तुम्हारी जिंदगी में लाने वाली है लटा लटा, अब तुम बताओ क्यों किया तुमने ऐसा हाँ, मैंने ही सुनाली को रुपया दिये थी कि वो महिर को अपने प्यार के जाल में फसा ले और मेरी देवरानी की सौतन बन कर इस घर में आ जाए लेकिन भापी आपने ऐसा क्यों किया क्योंकि मैं जलती थी तुमसे करके सबी लोग और मा तुमसे प्यार करती थी मैं तुमसे बतला लेना चाहती थी इसलिए मैंने ऐसा किया भापी आपको शेर मानी चाहिए आपने मेरा घर बरबाद किया मैं आपको कभी माफ नहीं करूँगी सारी सच्चाई जानने के बाद मिहिर सुनाली को घर से निकाल देता है और राधा से माफी मांगता है सच में अच्छी लड़की होती तो क्या तुमसे छोड़ते और इस बात की क्या guarantee है कि कल तुम्हें सोनाली से अच्छी लड़की मिलेगी तो तुम दोबारा ऐसे गलती नहीं करोगे राधा अपना सामान लेकर घर से जाने लगती है विमला और महिर उसे बहुत रोकते हैं लेकिन वो नहीं रुकती राधा जाते जाते अपनी जिठानी से कहती है भाबी आप क्यों उदास करी हो आपने जो चाहा था वो तो पूरा हो गया ना मैं जा रही हूँ हमेशा के लिए अब आप ही इस घर की बहु है अब सब आपको ही प्यार करेंगे बस तबी लता का पती विकास आ जाता है और कहता है नहीं राधा ये इस लायक नहीं कि इसे कोई प्यार करें लता तुम अभी इससे वक्त इस घर से निकल जाओ मैं तुम्हें एक सकंड बें यहां बरताश नहीं कर सकता अगर मैंने तुम्हें इस घर में चका दी तो नचाने कल तुम हमारी उपर कौन से दुखो का पहाड तोड़ोगी लता विकास से बहुत माफी मांगती है लेकिन वो उससे घर से निकाल दीता है लता को इस बात का पच्चतावा था कि उसने अपना हस्ता खेलता घर बरबात कर दिया ना तो विकास अपनी पतनी लता को माफ करता है और ना ही राधा अपने पती निहिर को माफ करती है